क्रूड ओयल यानि कच्छा तेल जिसे रिफाइंड करके पेट्रोल और डीजल बनता है और इनसे गाडिया चलती है crude oil के बारे में आपको यही जानकारी होगी लेकिन आज हम आपको crude oil के बारे में एक ऐसी जानकारी बताने जा रहे हैं जो शायद ही आपको पता हो जी हाँ, इन तस्वीरों में देख रहे ये लोग crude oil में नहा रहे हैं इन तस्वीरों को देखकर आप चौक रहे होंगे आज तर आपने पानी में नहाने की बात सुनी होगी ये क्रूड ओइल में क्यों नहा रहे हैं आपको बता दे कि क्रूड ओइल से सिर्फ गारिया ही नहीं चलती इस ओइल से इंसान भी चला करते हैं सुनकर आप चौक गए होंगे लेकिन ये बात सच है क्रूड ओइल इनसानी शरीर की कई बिमारियों को और परिशानियों को दूर करता है ये तस्वीरे अजर्बेजान देश की है जो इरान के पास है यहां पर कई लोग इसी तरह क्रूड ओइल में नहाने के लिए पहुँचते है अजर्बेजान में नाफलतन नाम का एक शहर है जहां क्रूड ओइल से नियूरोलोजिकल और स्कीन प्रॉब्लम सहित सत्तर से ज्यादा बिमारियों को दूर किया जाता है बता दे कि यहां पर लोग स्कीन की बीमारियों के अलावा और्थराइटिस और नसों के रोग दूर करने के लिए भी आते हैं क्रूड ओइल का अलग-अलग तरीके से यूज किया जाता है लेकिन अजर्बेजान में सबसे ज्यादा पॉपिलर तरीका क्रूड ओइल से बाठ देने का है इसमें एक मरीज को अकरीब 4 डिगरी के तापमान पर 130 लीटर तेल में नहलाया जाता है कई लोगों ने उपचार के बाद फीडबैक देते हुए कहा कि गर्म तेल से उन्हें हड्डियों के जुडाओं में आराम महसूस हुआ लोगों ने तैव हुए समय से ज्यादा देर तक तेल में बैठने की इच्छा जाहिर की लेकिन इसमें मौझूद अलग-अलग केमिकल की वज़स से ज्यादा देर तक इसमें नहाने नहीं दिया जाता है क्योंकि वो इसका शरीर पर बुरा असर परता है स्किंग जल सकती है यहां तक की मौत भी हो सकती है आपको बता दे कि बीते कुछ सालों में हज़ारों लोग यहां इलाज करवा चुके हैं इतना ही नहीं इनका ये भी दावा है कि किसी भी व्यक्ति पर इसका आज तक कोई बुड़ा असर नहीं हुआ है तो अगर आप भी कई परेशानियों से परेशान है तो कुड़ ओयल में बात ले सकते हैं लेकिन इसके लिए वैज्यानिक तरीका ही अपनाना होगा वाइरल किडा न्यूज